वेलकम फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल द pragmatic classes में आपका स्वागत है। BIHARPRATHMIKSHIKSHAKNIYOJAN छठे चरण का शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया जल्द ही शुरू हो जाएगी। इस दिन से भराया जाएगा फॉर्म। NIOS से DElEd पास अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी, क्योंकि जुलाई 2019 में CTET पास DElEd वालों को ही मौका मिलेगा। तो जानें पूरी खबर विस्तार से। आज की ये बहुत ही बड़ी खबर है, कहीं न कहीं STET अभ्यर्थियों के लिए भी ये बहुत ही बड़ी खबर है जो 2019 में जुलाई में CTET क्वालिफाई हुए थे। आज की ये हेडलाइन है, जुलाई 2019 में CTET पास DElEd वालों को ही मौका। जी हाँ, प्राथमिक शिक्षकों के करीब नब्बे हज़ार पदों के लिए जारी छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया में 18 महीने का DElEd करने वाले सिर्फ उन्हीं अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा जिन्होंने जुलाई 2019 में CTET पास किया है। शिक्षा विभाग ने उच्च स्तरीय मंथन के बाद दिसंबर 2019 में CTET पास करने वाले DElEd अभ्यर्थियों को इसमें जोड़ने का मौका नहीं देने का निर्णय लिया है, क्योंकि छठे चरण के नियोजन के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 11 नवंबर 2019 थी। दिसंबर 2019 में CTET पास करने वाले DElEd धारकों के लिए अब नई नियुक्तियों में ही मौका दिया जाएगा। विस्तार से जाने वीडियो को आप अंत तक देखें, पूरी खबर को जानें। इससे पहले पटना हाईकोर्ट ने 18 महीने का DElEd करने वालों को शिक्षक नियोजन के लिए पात्र माना था और उन्हें नियोजन प्रक्रिया में शामिल करने का आदेश दिया था। इस आदेश को स्वीकार करते हुए NCTE ने 23 मई को शिक्षा विभाग को पत्र लिखकर शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में 18 महीने का DElEd करने वालों को भी शामिल करने की अनुमति दी। इसके मद्देनज़र शिक्षा विभाग ने यह निर्णय लिया। प्राथमिक निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने बताया कि लॉकडाउन खत्म होते ही छठे चरण की प्राथमिक नियोजन प्रक्रिया का संशोधित शेड्यूल जारी किया जाएगा। इसमें नए सिरे से आवेदन नहीं मांगे जाएंगे। सिर्फ पटना हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक 18 महीने के DElEd धारकों को आवेदन के लिए 30 दिन का मौका दिया जाएगा। मालूम हो कि छठे चरण के नियोजन के लिए आवेदन की प्रक्रिया 5 जुलाई 2019 को शुरू हुई थी, लेकिन बाद में बाढ़ व अन्य कारणों से आवेदन की अंतिम तिथि तीन बार बढ़ाकर 11 नवंबर 2019 तक कर दी गई थी। संशोधित शेड्यूल के अनुसार 21 मार्च 2020 तक नियोजन पत्र दे देने थे, लेकिन हाईकोर्ट के आदेश के बाद एक बार फिर इसकी प्रक्रिया रुक गई। अब एनसीटीई की अनुमति के बाद फिर यह नियोजन प्रक्रिया शुरू होगी। तो जितने भी बिहार प्राथमिक शिक्षक नियोजन में शामिल अभ्यर्थी हैं, उनके लिए ये बड़ी खबर है कि जल्द ही NIOS DElEd अभ्यर्थियों के नियोजन का फॉर्म जमा करने के बाद, पूरी शेड्यूल जारी होने के बाद यथासंभव बिहार विधानसभा चुनाव से पूर्व आपकी नियुक्ति संभव है। और कहीं न कहीं बहुत वैसे भी अभ्यर्थी थे जो दिसंबर 2019 में CTET क्वालिफाई हुए थे, उनको मौका ना दिया जाना भले ही उनके लिए लग रहा होगा कि गलत था, परंतु सरकारी आदेश के अनुसार यह सही था। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और कमेंट करें क्या CTET 2019 दिसंबर में पास अभ्यर्थियों को मौका नहीं दिया जाना सही था या गलत था। तो अगर आप स्टेट अभ्यर्थी हैं तो कहीं न कहीं बहुत सारे स्टेट अभ्यर्थी भी बिहार प्राथमिक शिक्षक नियोजन के अभिन्न अंग हैं और उनकी नियुक्ति हो रही है इस बार। सरकार अवश्य ही जल्द ही लॉकडाउन से पहले नई तिथि को जारी करेगी ताकि लॉकडाउन के बाद अवश्य ही शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया पूरी हो सके, सौ समय पूरी हो सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।